हिंदी के महान व्यंग्यकार Harishankar Parsai जी द्वारा रचित व्यंग्य रचना आवारा भीड़ के खतरे में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए सुनते हैं व्यंग्य रचना आवारा भीड़ के खतरे। एक अंतरंग गोष्ठी सी हो रही थी। युवा संतोष पर इलाहाबाद के लक्ष्मीकांत वर्मा ने बताया, पिछली दीपावली पर एक साड़ी की दुकान पर कांच के केस में सुंदर साड़ी से सजी एक सुंदर मॉडल खड़ी थी। एक युवक ने एक पत्थर उठाकर दे मारा, कांच टूट गया। आसपास के लोगों ने पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया? उसने तमतमाए चेहरे से जवाब दिया, हरामजादी बहुत खूबसूरत थी। हम चार पांच लेखक चर्चा कर रहे थे कि लड़के के इस कृत्य का क्या कारण रहा होगा, क्या अर्थ है, यह कैसी मानसिकता है, यह मानसिकता क्यों बनी। बीसवीं सदी के उत्तरार्ध में ये सवाल दुनिया भर के युवकों के बारे में उठ रहे हैं, पश्चिम के संपन्न देशों में भी और तीसरी दुनिया के गरीब देशों में भी। अमेरिका में आवारा हैप्पी और हरे राम हरे कृष्ण गाते अपनी व्यवस्था से असंतुष्ट युवा भारत आते हैं और भारत का युवक लालायित रहता है कि चाहे चपरासी का काम क्यों ना मिले, अमेरिका में रहूँगा। स्टेट से जाना यानी चौबीस घंटे गंगा नहाना। यह अपवाद है। भीड़ की भीड़ उन युवाओं की है जो हताश होकर और क्रुद्ध हैं। संपन्न पश्चिम के युवकों के व्यवहार और भारत के युवकों के व्यवहार में भिन्नता है। सवाल है, उस युवक ने सुंदर मॉडल पर पत्थर क्यों फेंका? हरामजादी बहुत खूबसूरत है, यह उस गुस्से का कारण क्यों? वाह कितनी सुंदर है, ऐसा इस तरह के युवक क्यों नहीं कहते? युवक साधारण कुर्ता पजामा पहने था, चेहरा बुझा हुआ, उसकी आँख में चिंगारी निकली थी। पत्थर फेंकते वक्त शिक्षित था, बेकार था, नौकरी के लिए भटक रहा था, धंधा कोई नहीं था, घर की हालत खराब थी, घर में अपमान, बाहर अवहेलना। वह आत्मग्लानि से क्षुब्ध था। घुटन और गुस्सा एक नकारात्मक भाव, सबसे शिकायत। ऐसी मानसिकता में सुंदरता देखकर चिढ़ तो होती है, खिले फूल बुरे लगते हैं, किसी के अच्छे घर से घृणा होती है, सुंदर कार पर थूकने का मन होता है, मीठा गाना सुनकर तकलीफ होती है, अच्छे कपड़े पहने खुशहाल साथियों से विरक्ति होती है। जिस भी चीज़ से खुशी, सुंदरता, सफलता, संपन्नता, प्रतिष्ठा का बोध होता है उस पर गुस्सा आता है। बूढ़े सयाने लोगों को लड़का जब मिडिल स्कूल में होता है तभी से शिकायत होने लगती है। वे कहते हैं ये लड़के कैसे हो गए हैं, हमारे ज़माने में ऐसा नहीं था, हम पिता गुरु समाज के आदरणीयों की बात सिर झुकाकर मानते थे, अब ये लड़के बहस करते हैं, किसी की बात मानते नहीं। मैं याद करता हूँ कि जब मैं छात्र था तब मुझे पिता की बात गलत तो लगती थी, पर मैं प्रतिवाद नहीं करता था, गुरु का भी प्रतिवाद नहीं करता था, समाज के नेताओं का भी नहीं। मगर तब हम छात्रों को किशोर अवस्था में थे, उनको जानकारी ही क्या थी। हमारे कस्बे में कुल दस बारह अखबार आते थे, रेडियो नहीं था, स्वतंत्र संग्राम का ज़माना था।
सब नेता हमारे हीरो थे, स्थानीय भी और जवाहरलाल नेहरू भी। हम पिता, गुरु, समाज के नेता आदि की कमजोरियों को नहीं जानते थे। मुझे बाद में समझ में आया कि मेरे पिता कोयले के भट्टों पर काम करने वाले गुणों का शोषण करते हैं। पर अब मेरा ग्यारह साल का नाती पाँचवीं कक्षा का छात्र है। वह सवेरे अखबार पढ़ता है, टेलीविज़न देखता है, रेडियो सुनता है। वह तमाम नेताओं की पोल जानता है। देवीलाल और ओम प्रकाश चौटाला की आलोचना करता है। घर में उससे कुछ ऐसा करने को कहो तो वह प्रतिशोध करता है। मेरी बात भी तो सुनो, दिन भर पढ़कर आया हूँ, अब फिर कहते हो कि पढ़ने बैठ जाऊँ। थोड़ी देर नहीं खेलूँगा तो पढ़ाई भी नहीं होगी। हमारी पुस्तक में लिखा है, वह जानता है। घर के बड़े कब कब झूठ बोलते हैं। ऊंची पढ़ाई वाले विश्वविद्यालय के छात्र सवेरे अखबार पढ़ते हैं तो तमाम राजनीति और समाज के नेताओं के भ्रष्टाचार, पतनशीलता के किस्से पढ़ते हैं। अखबार देश चलाने वाले समाज के नियमों को के छल कपट, प्रपंच, दुराचार की खबरों से भरे रहते हैं। धर्माचार्यों की चरित्रहीनता उजागर होती है। यही नेता अपने हर भाषण में, उपदेश में छात्रों से कहते हैं, युवकों तुम्हें देश का निर्माण करना है क्योंकि हमने नाश कर दिया है। तुम्हें चरित्रवान बनना है क्योंकि हमने तो चरित्रहीन है। शिक्षा का उद्देश्य पैसा कमाना नहीं है, नैतिक चरित्र ग्रहण करना है। हमने शिक्षा और अशिक्षा में पैसे कमाना और अनैतिक होना सीखा है। इन नेताओं पर छात्रों की आस्था कैसे जमे? छात्र अपने प्रोफेसर के बारे में सब जानते हैं। उनका ऊंचा वेतन लेना और पढ़ाना नहीं, उनकी गुटबाजी, एक दूसरे की टांग खींचना, नीच कृत्य, द्वेष, छात्रों को फेल करना, पक्षपात, छात्रों की गुटबाजी में उपयोग करना, छात्रों से कुछ नहीं छिपा रहता। वे घरेलू मामले भी जानते हैं। ऐसे गुरुओं पर छात्र कैसे आस्था जमाएं? ये गुरु कहते हैं छात्रों को क्रांति करना है। वे क्रांति करने लगे तो पहले अपने गुरुओं को साफ कर देंगे। अधिकतर छात्र अपने गुरुओं से नफरत करते हैं। बड़े लड़के अपने पिता को भी जानते हैं। वे देखते हैं कि पिता का वेतन तीन हज़ार है पर घर का ठाट आठ हज़ार रुपये का है। मेरा बाप घूस खाता है, मुझे ईमानदारी के उपदेश देता है। हमारे समय की लड़की लड़कियों के लिए सूचना और जानकारी के इतने माध्यम खुले हैं कि वे सब क्षेत्रों में अपने बड़ों के बारे में सब कुछ जानते हैं। इसलिए युवाओं से ही नहीं, बच्चों तक से पहले की तरह अंधभक्ति और अंध आज्ञाकारिता की आशा नहीं की जा सकती। हमारे यहाँ ज्ञानी ने बहुत पहले कहा था, प्राप्तेषु षोडशे वर्षे पुत्र मित्र समाचरेत। से बात की जा सकती है, उन्हें समझाया जा सकता है। कल परसों मेरा बारह साल का नाती बाहर खेल रहा था, उसकी परीक्षा हो चुकी और एक लंबी छुट्टी है। उससे घर आने के लिए उसके चाचा ने दो तीन बार कहा, डांट दिया।
वह आ गया और रोते हुए चिल्लाया, हम क्या करें, ऐसी की तैसी उस सरकार की जिसने छुट्टी कर दी। छुट्टी काटना हमारी समस्या है, वह कुछ तो करेगा ही, दबाओगे तो विरोध कर देगा। जब बच्चे का यह हाल तो किशोरों और तरुणों की प्रक्रिया क्या होगी। युवक युवतियों के सामने आस्था का संकट है। सब बड़े उनके सामने नंगे हैं। आदर्शों, सिद्धांतों, नैतिकताओं की धज्जियां उड़ाते हुए देखते हैं। वे धूर्तता, अनैतिकता, बेईमानी, नीचता और उसके सामने सफल और सार्थक होते देखते हैं। मूल्यों का संकट भी उनके सामने है। सब तरफ मूल्यहीनता उन्हें दिखती है, बाजार से लेकर धर्म स्थल तक। वे किस पर आस्था जमाएं और उनके पद चिन्हों पर चलें, किन मूल्यों को मानें। यूरोप में दूसरे महायुद्ध के दौरान जो पीढ़ी पैदा हुई उसे लास्ट जनरेशन कहा जाता है। युद्ध के दौरान अभाव, भुखमरी, शिक्षा, चिकित्सा की ठीक व्यवस्था नहीं। युद्ध से सब बड़े लगे हैं तो बच्चों की परवाह करने वाला नहीं है। बच्चों के बाप और बड़े भाई युद्ध में मारे गए। घर का, संपत्ति का, बेरोजगार का, रोजगार का नाश हुआ, जीवन मूल्यों का नाश हुआ। ऐसे में बिना उचित शिक्षा, संस्कार, भोजन, कपड़े के विनाश और मूल्यहीनता के बीच जो पीढ़ी पढ़कर जवान हुई तो खोई हुई पीढ़ी, उसके पास निराशा, अंधकार, असुरक्षा, अभाव, मूल्यहीनता के सिवा कुछ नहीं था। विश्वास टूट गए थे। यह पीढ़ी निराश, विध्वंसकारी, अराजक, उपद्रवी, नकारवादी हुई। अंग्रेज लेखक जॉर्ज ओसबोर्न ने इस क्रुद्ध पीढ़ी के नाम पर नाटक लिखा था तो बहुत पढ़ा गया और उस पर फिल्म भी बनी। नाटक का नाम लुक बैक इन एंगर था। मगर यह सिलसिला यूरोप में फिर से व्यवस्थित और संपन्न होने पर भी चलता रहा। कुछ युवक समाज के ड्रॉप आउट हुए, बीट जनरेशन हुई। औद्योगिकीकरण के बाद यूरोप में काफ़ी प्रतिशत बेकारी है। ब्रिटेन में अठारह प्रतिशत बेकारी है। अमेरिका ने युद्ध नहीं भोगा मगर व्यवस्था में असंतोष वहाँ भी पैदा हुआ। अमेरिका में भी लगभग बीस प्रतिशत बेकारी है। वहाँ एक ओर बेकारी से पीड़ित युवक हैं तो दूसरी ओर अतिशय संपन्नता से पीड़ित युवक भी हैं। जैसे यूरोप में वैसे ही अमेरिकी युवकों में युवतियों का असंतोष, विद्रोह, नशेबाजी, यौन स्वच्छंदता और विध्वंसवादिता से प्रकट होता हुआ है। जहाँ तक नशीली वस्तुओं के सेवन का सवाल यह पश्चिम में तो है ही, भारत में भी खूब है। दिल्ली विश्वविद्यालय के पर्यवेक्षक के अनुसार दो साल पहले सत्तावन फीसदी छात्र और पैंतीस फीसदी छात्राओं ने नशे की आदिता हो गई थी। दिल्ली तो महानगर है, छोटे शहरों में, कस्बों में नशे आ गए हैं। किसी किसी पान की दुकान पर नशे की हर चीज़ मिलती है। इसमें और पॉट टॉफ़ी की तरह उपलब्ध है। छात्रों युवकों में क्रांति की, सामाजिक परिवर्तन की शक्ति मानते हैं, सही मानते हैं, मगर छात्रों युवकों में विचार हो, दिशा हो, संगठन हो और सकारात्मकता हो, और वे अपने से ऊपर की पीढ़ी की बुराइयों को समझें और उन्हीं बुराइयों के उत्तराधिकारी ना बने। उनमें अपनी ओर से दूसरी बुराइयां मिलाकर पतन की परंपरा को आगे नहीं बढ़ाएं। सिर्फ आक्रोश तो आत्मक्षय करता है। एक हार्वर्ड मार्क्यूस चिंतक हो गए हैं, जो सदी के छठवें दशक में बहुत लोकप्रिय हो गए थे। वे स्टूडेंट्स पावर में विश्वास करते थे, मानते थे कि छात्र क्रांति कर सकते हैं। वैसे सही बात है कि अकेला छात्र क्रांति नहीं कर सकता। उन्हें समाज के दूसरे वर्गों को शिक्षित करके चेतन चेतनशीलता बनाकर संघर्ष के साथ लेना होगा, लक्ष्य निर्धारित करना होगा, आखिर क्या बदलना है यह तो तय हो। अमेरिका में हार्वर्ड मार्क्यूस से प्रेरणा पाकर छात्रों ने नाटक ही किए। होबी मिन और चे गुएवार के बड़े बड़े चित्र लेकर जुलूस निकालना और भद्दी भोड़ी अश्लील हरकतें करना। अमेरिका विश्वविद्यालयों की पत्रिकाओं में बेहद फूहड़ अश्लील चित्र और लेख कहानी। फ्रांस के छात्र अधिक गंभीर शिक्षित थे। राष्ट्रपति दा गॉल के समय छात्रों ने सोरबोन विश्वविद्यालय में आंदोलन किया। लेखक जय पाल सार्त्र ने उनका समर्थन किया। उनका नेता कोहन बेंडी प्रबुद्ध और गंभीर युवक था। उन, उसके लिए राजनीतिक क्रांति करना तो संभव नहीं था। फ्रांस के श्रमिक संगठनों ने उसका साथ नहीं दिया, पर उसकी मांगें ठोस थी, जैसे शिक्षा पद्धति में आमूल परिवर्तन, अपने यहाँ जैसी नकल करने की छूट की क्रांतिकारी मांग उनकी नहीं थी। पाकिस्तान में भी एक छात्र नेता तारिक अली ने क्रांति की धूम मचाई थी, फिर वह दलदल चला गया। युवकों का यह तर्क सही नहीं है कि जब सभी पतित हैं तो हम क्यों नहीं हों, सब दलदल में फंसे हैं तो जो नए लोग हैं उन्हें उन लोगों को वहाँ से निकालना चाहिए, यह नहीं कि वे भी उसी दलदल में फंस जाएं। दुनिया में जो क्रांतियाँ हुई हैं, सामाजिक परिवर्तन हुए हैं, उनमें युवकों की बड़ी भूमिका रही है। मगर जो पीढ़ी ऊपर से पीढ़ी की पतनशीलता अपना ले, क्योंकि वह सुविधा की है और उसे सुख है, तो वह पीढ़ी कोई परिवर्तन नहीं कर सकती। ऐसे युवक हैं जो क्रांतिकारी का नाटक बहुत करते हैं, पर दहेज भरपूर लेते हैं। कारण बताते हैं, मैं तो दहेज के को ठोकर मारता हूँ, पर पिताजी के सामने झुकना पड़ा। यदि युवक के पास दिशा हो, विचारधीनता हो, संकल्पशीलता हो, संगठित संघर्ष हो तो परिवर्तन ला सकते हैं। पर मैं देख रहा हूँ नई पीढ़ी अपने से ऊपर की पीढ़ी से अधिक जड़ और दकियानूसी हो गई है। शायद हताशा और से उत्पन्न भाग्यवाद के कारण हुआ है। अपने पिता से अधिक तत्ववादी, बुनियादवादी परस्त लड़का दिशाहीन, बेकार, हताश, नकारवादी, विध्वंसवादी, बेकार युवकों की यह भीड़ खतरनाक होती है। इसका उपयोग महत्वाकांक्षी, खतरनाक विचारधारा वाले व्यक्ति और समूह कर सकते हैं। इस भीड़ का उपयोग नेपोलियन, हिटलर और मुसोलिनी ने किया था। यह भीड़ धार्मिक उन्मादियों के पीछे चलने लगती है। यह भीड़ किसी भी ऐसे संगठन के साथ हो जाती है जो उनमें उन्माद और तनाव पैदा करते। फिर इस भीड़ में से विध्वंसक काम कराए जा सकते हैं। यह भीड़ फासिस्टों का हथियार बन सकती है। हमारे देश में यह भीड़ बढ़ रही है, इसका उपयोग भी हो रहा है। आगे इस भीड़ का उपयोग सारे राष्ट्रीय और मानव मूल्यों के विनाश के लिए, लोकतंत्र के नाश के लिए करवाया जा सकता है।